हेलो रोडियोग्राफर्स आप मैसल्फ अमिल सःयर एंड टोड़े वी अर्टील्ड फिल्मिंग प्रसेस ऑफ सिटी ब्रेंड कॉंट्रास्ट तो आज हम देखेंगे कि ब्रेंड कॉंट्रास्ट में हमें कितने इमिजिस बनाने होते हैं और फिल्म फॉर्मिट क्या रिक्वा बताने चाहता हूं जो हम फिल्मिंग प्रसेस करने वादे हैं यह हम सेटी जी रेवल्यूशन पर करेंगे इसका सॉफ़्यर यूज़ करेंगे तो चलिए फिल्मिंग स्टार्ट करता है आप पिशिन का नाम देख सकते हैं पिशिन का नाम है शबन है इसके सारे स्रीज यहां पर open हो जाएंगे like you can see first हमारा है Scout Images Minster Program उसके बाद में हमारा Thick Scan जो हमने 5M का Slice ते के Scan लिया था वो और उसका Bone Recon Thin Recon फिर Bone Thin Recon और उसके बाद में Contrast Images Contrast Theme और Thin तो सबसे पहले हमें जो Clean Thin Scan है जो उसे हमें लेना है और इसे Reformat में Upload कर देना है इस तरह से Reformat में डालने के बाद में आपको Manually 5mm का Average Thickness देना है Axial Cores आप देख सकते हैं यह Cursor आपको Cursor पर जहान रखना है मैं जहांब भी Cursor लेके जाओंगा आपको वहां देखना होगा तो मैंने आप सब्सक्राइब करने के लिए आप यहां पर आजाएगे यहां पर आपको Multi Oblick option आएगा यह Multi Oblick को स्लेक्ट करना है और Sag वाले image जिसमें आपको Scroll करना है image और आपको देखना यह Heart Palette कहां पर शोग हो रहा है मैं आपको यह शोग करता हूँ एक मिट यह जो आप देख रहे हैं यह Heart Palette है आपको यह image फाइंड करना है जहां भी दीखें यह image और इसको लिए आना है यह जो horizontal line है यह horizontal line है आपको इस Heart Palette से parallel करना होता है इस सरह से आपको इससे parallel करना है यह parallel करने के बाद में आपको axial images symmetrical हो जाएंगी, symmetrical images मिल जाएंगे आपको इसके बाद में scroll करना है उसके बाद भी आप देख सकते हैं कि एक orbital cavity बड़ी हो एक छूटी दिख रही है तो वह आप उसको symmetrical करने के लिए वापस से multi oblique को unselect करना है इस पर आपको click करना है और manually आप इसे थोड़ा सा rotate कर सकते हैं तो यह अब हमारा perfectly symmetrical images है इसके बाद में हम इसे pan select करेंगे और इसे slice cutting start करना है तो सबसे पर आपको नीचे की तरफ में scroll करना है आपको ध्यान देना है यह brain है तो नीचे आना है यह brain जैसे ही खतम होता है और उसके बाद में एक vertebral body completely issue होती है इसे हम at last vertebrae बोलते हैं यहां आना है इस image पर click करना है और फिर batch प्याना है लूप प्यांकि इस image पर click करके set start कर लीजिए आप और फिर उपर की तरफ में scroll करके आपको images बनाने है उपर जाना है जहां पर यह cerebrum खतम होने वाला हो वहां पर stop करना है set end करना है और आपको manually 17 images बनाने होंगे 17 17 17 बनाने के बाद में इसे save कर लीजिए आप यह save हो गया अब इसे exit कर लीजिए इसका काम हो गया और अब हम contrast 3 images select करेंगे contrast के 3 images और इसे भी reform में डाल देंगे इसके बाद में इसमें भी हमें axial, core, sag तीनो प्लेंज में हमें 5 mm का average thickness देना होगा तो इस पर cursor रखना है आपको यहां पर और keyboard से 5 type करना है आपको और इंटर करना है और इस MIP को average में change करना है 5 mm का average इस तिकने साब को इसी तरह से set करना है यह होने के बाद वापस से आप multi objects लेक करने के बाद में इससे symmetrical कर लीजी इस तरह से आमने plane वाले scan में किया था symmetrical होने के बाद में करना है इस image पर क्लिक करना है वापस से आपको चेक करना है यह completely symmetrical हुआ है यह नहीं है तो इसे आपको थोड़ा सा मैनुल एडजस्मेंट करना होगा यह होने के बाद में आपको वापस नीचे आना है यह आप देख सकते हैं इस image पर क्लिक करना है और फिर वापस से क्लिक करना है और फिर उपर की तरफ में इमें स्टोड़ा सा नीचे शिप्ट होगा यहां पर एडजस्ट कर लेंगे ऐसे यहां से हमने लिए स्टार्ट किया और फिर उपर की तरफ में स्टोड करना है जैसे यह आपको सेट एंडे करना है और आपको 30 इमिज बनाने है और फिर आपको 40 के 30 इमिजिस करना पड़ेगा आपको 30 इमिज बनाके इसे आप सेब कर लिजिए और फिर अब हमें Core के Images बनाने हैं तो Core का Images बनाने के लिए सबसे पर आपको चेक करना symmetrical है कि निए तो symmetrical देखने के लिए आगी के तरफ में आना है PNS के area पे, sinus के area पे या फिर आप orbital region बोल सकते हैं तो यहां आप देख सकते हैं एक यह orbital जो bone है यह completely joint दिख रहा है, एक side का नहीं joint दिख रहा है तो इससे आपको manually adjust करना होगा इस तरह से और फिर आपको check करना है scroll करके देखी, एक साथ में joint होना चाहिए तो यह symmetrical show होगा आप यहां आप देख सकते हैं कि आप symmetrical दिख रहा है इसके बाद में आपको आगी के दरफ में scroll करना है यहां से आप slice cutting гार करना है set करके पीछी के side में नीची के दरफ में scroll करना है और ceriabrum end होते ही आपको यहां पर set end करना है इसका आपको 12 blessed बनाने है बाराaja बनाने के बाद में इसे okay करना है तो इस पिशिन का तो almost normal लग रहा है सारा चीज, अगर किसी particular region में कोई cyst, lesion, कुछ भी आगर आपको pathology दिखती है, तो आप बस उस particular image का ही region का ही 12 image बना सकते हैं, अब सपोज यह जो ventricle आपको दिखता है, तो आपको बस इतना ही area कवर करना है, जहांसे ventricle स्टार्ट हो रहा है, यहां से start करके, यहां end करना है, बस इतने से area का ही आपको बनाना होगा, अगर कोई pathology दिखता है, और अगर कोई pathology नहीं है, तो आपको starting से लेके ending तर पूरा image इस cover करना होगा, अब हम set का बनाएंगे, तो हमें right side की तरफ में scroll करना है, अब हम यहां से slice cutting start करेंगे, तो इस image पर click करना है, set start करना है, और फिर opposite direction में scroll करना है, opposite direction में आने के बाद में, यहां पर आपको set end करना है, और इसे आपको 12 image बनाना है, इसे भी save कर लीजिए, औ और अब exit करना है, अब हमारा slice cutting का काम हो चुका है, अब हम filming process start करेंगे, तो filming process start करने के यह, सबसे पहले हमें आना है topogram पे, means scout images पे, उस पे double click करना है, वो viewer में open हो जाएगा, viewer में आने के बाद में, इस image भी click करके, यहां comment section में, यहां जहां आपको percentage दिख रहा है, यहां प cover किया था, यह reference line show करता है, कि हमने maxilla से लेके, उपर पूरा cover किया था, images, यह show करेगा, इसके बाद में film save के आना है, और camera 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 पे click करना है, यह image save हो जाएगा, इसके बाद में यहां से आपको exit करना है, और जो हमने screen save किया है, screen save यहां पे आपको images show होगा, इसे आपको manual film में डाल देना है, और minimize करके नीची के तरफ में drag कर लिजिए, इसके बाद में 17 image axial plane का बनाया था, इसे आपको manual film में डाल देना है, और उसके बाद में 30 images axial post contrast का बनाया था, इसे भी manual film में डालना है, और फिर जो हमने 12 image tonal post contrast का बनाया था, इसे भी manual film में हम डाल देंगे, और ज एसे भी मैंवल टूम में डाल देगे इसके बाद में फुल स्क्रEen करना है और फिर फर्सट पेडेंग के बाद में आपको एको फॉर्मेट सेट करना होगा तो फॉर्मेट आपको लेना है छिक्स-बै-शिक्स सेकंड फिल्म पर भी आना है इस पर भी फॉर्मिट होगा six by six अगर आप चाहें तो अनुटिशिन निकाल सकते हैं सारे इमिज पर से और अगर रहने देते हैं तो भी चलेगा इसके बाद में टोपोग्राम को स्लेक करना है और इसे जूम कर लीजिए आप इसे इस तरह से करना है नेजल लीजिए कट हुआ है इसे में तुम तरह सार नीचे शिफ्ट कर लूगा और फिर जो एग्जियल कॉन्टास्ट का इमिजिस है इसे भी हम जूम कर लेंगे जूम करना है और इमेज को आपको सेट करना है बीश में कहीं पर फड़ा सा बैटनेस पर लिजिश क करने के लिए और यहां पर हमें दालेंगे यहां वे लिखना है जो करता हूँ इस image पर करके आपको ग्लिक करता हूँ इसके बाद में आपको next film प्याना है इसकी भी एक्जिल इमिज़ को आपको select करना है और इसे भी आप जूम करेंगे इस तरह से जूम कर लिए फिर हम कॉर्डिनल वाले इमिज़ को select करेंगे और इसे भी हमें जूम करना है अच्छी तरह से जूम करके आपको बीच में set करना है फिर size में जिसको भी हम select करेंगे और इसे भी जूम कर लिए जूम कर लिए बस आपको ज्यान देना है कि किसी side से cut नहीं होना चाहिए फिर मैं पूरा प्रीश लेख करके contrast एडिजिस कर देता हूं कि यह होने के बार में आपको अप्रीशन डालना है मैं एक क्लिक किया आपको शूर करता हूं एक बोन पर आपको अप्रीशन नहीं रहा है तो शूर नहीं होगा विकास बोन भी वाइट कुदर में दिखता है और आपको इसे करना है आपको इसे करना है आप नहीं देख से तो हुँ एक सैज राइट लिफ्ट पोस का इसलिए क्योंकि हमने स्ऴाइट साइड से स्लाइस कटिंग सिस्टाल किये था हूनने हट id यह होगा तो इसी तरह से हमारा डो मरेगा अगर कूझा होगा है तो और आपको त्रौमा केस होगा तो ही आपको फिल्स होगा otherwise आपको सिर्फ दो फिल्म देना है अगर ब्रेन कॉंट्रास्ट है तो यह हो गया that's it so radiographers this was the complete detail filming process of city brain contrast मैं आपको एक बार फिर से film format बता देता हूं आपको सबसे पहले एक topogram लेना है और उसके बाद में 17 images एडिजिल प्लेन के लेने हैं और उसके वारने 30 images 30 images एक जिल पोस्ट एक लेने हैं और 12 images कुरणल पोस्ट क्वन्ट्रास के बनाने हैं और 12 image की सैज्ट्रास के बनाने हैं इस तरह से आपका दो फिल्म बनेगा जिक्स बाइए सिक्स के format में यह सारे images एड़्यस हो जाएंगे और आपके क्वेशी हो टे दो